किसी भी आदमी ने एक भी ऐसी फिल्म देखी है मेरी, जिसे आप पॉन की काटेगरी में कह सके, आप जिन लड़कियों को डिफेंड करते हैं, आप कहते हैं, ये लड़कियां बहुत अच्छी हैं, उनकी तो पता नहीं कितनी ब्लू फिल्म लोगों ने देख रखे में मुबै पॉल्स के खिलाफ नहीं कहना चाहूंगे, क्योंकि आप पूरी संस्था को गलत नहीं कहसकते, मैं सिर्फ मेरे आयो के लिए बोलना चाहूंगे, बिल्कुल, ब्लेंट मैं उसी आदमी के लिए कहना चाहूंगे, जिसने मज़ पर केस बनाया, क्योंकि जब पहली बार मेरे घर पर ये लोग घुसे थे 14 लोग पूरी मीडिया को बोला गया कि मैं शूट पर थी एंटाया मीडिया वो स्टॉकिंग कि मैं मड पर पाई गई थी शूट के दौरान जबकि मेरी चार्शिट जो मेरे नीचे गाड़ी में रखी हुई है कुछ 7,000 पेज़ेस की है दो लोगों को ठानी पड़ती है मैं आप लोगों को सारे पेपर दिखा सकती हूँ उस पे इन्होंने लिखा है कि 6 को ये लोग इंक्वाईरी करने के लिए मुझे बुलाया फिर उन्होंने मुझे अरेस्ट कियो और इनका कहना है कि मैंने खुद कहा है कि मैंने ये किया है तो पहले अपने मीडिया को क्यों गुमरा किया कि मैं वहाँ थी पहला statement गलब second आपको जो लगता है आप case लगा दोगे पहले proof तो लेकर आओ आप कह दे तो इतने वीडियो मिले सारी चीज़े गूगल पर है सारी चीज़े डिजिटल पर है अगर आपकी कोई चीज गूगल पर है तो आप उसे कभी भी लाइफ में गूगल से नहीं हटा सकते क्या किसी भी आदमी ने एक भी ऐसी फिल्म देखी है मेरी जिसे आप पॉन की कैटेगरी में कह सके आप जिन लड़कियों को डिफेंड करते हैं आप कहते हैं ये लड़कियां बहुत अच्छी हैं उनकी तो पता नहीं कितनी ब्लू फिल्म लोगों ने देख रखी है वो अचानक से देवी और सती सावित्री बन गई और जिसकी एक भी फिल्म जो पॉन की कैटेगरी तो बहुत दूर की बात है मेरी एक भी फिल्म ऐसी नहीं जो टॉपलेस हो आपने ये बना दिया कि मैं पॉन मेकर हूँ, मैं फलाना हूँ, मैं डिमका हूँ आप मुझे पे एक ऐसा केस लगाते हैं कि मेरे सतर लोगों के सेट के बीच में एक लड़की का रेप हुआ है 376D मुझे पे ये सेक्शन लगा दिया 376D क्या कोई छोटा सेक्शन है मैं जेल में थी, वहाँ पे बहुत सारे क्रमिनल लॉयर्स भी थे जो अंदर थे कुछ पीपी थी, जो बहुत सालों से जेल में है वो मुझे देखा करती तो मुझे पे हस्ती थी ऐसा होता है क्या शूटिंग सेट पर कभी किसी का रेप होता है क्या आप कोई चीज बहाइंड दा डॉर या बैडरूम के अंदर नहीं कर रहे है आप कर रहे है इन फ्रेंट आफ कैमरा ठीक है तो जो चीज कैमरे में हो रही है आप किसी का फोर्स Schönly रेप नहीं कर सकते आप किसी से फोर्स स्पुली acting नहीं करा सकते 2 घंटी के फिल्म को 4 घंटे में शूट नहीं होती है मैं नों शूट होती है अचानक से डेडर साल दो साल बाद एक लड़की को याद आता है उसका रेप हो गया था क्या मजाग चल रहा था आज अगर आपके पैसे कोई ले ले आप पोलिस में जाएं आपको प्रूफ करने में टाइम लग जाएगा आप मेंसे किसी आदमी पर अगर एक लड़की रेप केस लगा दे आपको जिन्दगी निकल जाएगी प्रूफ करने में क्याँ आपने किया है या नहीं किया है तो एक लड़की पर कैसे आप रेप केस लगा सकते हो और मुमन के नोट रेप डोमन रैट और शूटिंग सेट पर देखो आपने कास्टिंग काउस सबूब आपने मिजू सुना होगा क्या आपने पहले कभी सुना है कि 70 लोगों के सेट पे जहां पे तीन तीन कैमरे सेट अप हैं मेरे यहां ड्राइगन कैमरे से छूट होता था मेरे सेट पे दो दो ट्रक लाइट आती थी आठ आठ हम लोग पार यूस करते थे क्योंकि करना पड़ता है लड़की को सुन्दर रिखाना होता है इतने बड़े सेट अप में क्या किसी लड़की का रेप हो सकता है मुझे नहीं हो सकता इंपॉसिबल है मुझे लोग पूछते हैं आपके ऐसे बैठ कर देख रही थी आपके ऐसे बैठ कर देख रही ते रेप होते हुए मैं 133 दिन जेल के अंदर थी for something जो पॉसिबल ही नहीं है जास मेरा केस थ्रॉंग करने के लिए मुझे पर केस लगाए गए गए and I'm hoping मैं कहते हूं मैं गलत हूं तो उपर वाला मुझे सजा दे मैं गलत नहीं हूं तो उसे सजा दे जिसने गलत किया है that's it कि अखिर में आप क्या प्रेंट के लिए अच्छा मैं बहुत एक्साइटेड वगड़े के लिए और यह बहुत सही टाइमिंग है तो सालिप्रेट बदे क्योंकि बहुत टाइम से लॉकडाउन लगा हुआ था और वी नेवर नो किसी को पता नहीं कि कि कल से लुक्डाउन नलग जायें कि यस 15,000 तो वह हैं जो हमें बिख रहे हैं बहुत सारी चीज़े होती नहीं है कई पर होती होती हो इस दिखती नहीं है तो भी नईवर नो बाट उन्होंने बहुत सही डेस चूज किया तो सालिब्रेट है थो इस वक्डे जाए हैं बहुत अच्छा है कि विक मैं इस पे राज का नाम इसले नहीं लेना चाहूंगी, क्योंकि जब मैं अरेस्ट कुई थी, तब राज पिच्चर में नहीं था हम लोग जेल से बाहर आगए, मैं 22 जून को बाहर आई हूँ, 18 जून को में बेल हुई थी 19 जून को अल अव सदेन राज को इंक्वाइरी के लिए बुलाया गया, उसको अरेस्ट कर लिया गया, और रात को मुझे 10-10 बजे चैनल से कॉल आता है, कि आपको क्या कहना है, पुल्जे चैनल का है, नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि चैनल आपके लिए बहुत सपोर्टिव ह होता है, और मैं अपनी लाइफ में अगर किसी के सबसे जादा थैंक्फुल हूँ, तो मैं मीडिया की हूँ, मेरे लिए लाइफ में अगर भगवान को कोई दूसरा रूप है, तो मैं मीडिया को कहूंगी, मुझे लाइफ में अगर किसी में बोलने का मौका दिया है, देख मेरे लइन और बहुत बहुत छोटा शेर है चिर्मिरी करके 36 गड़ में एक बहुत छोटा सा हिल स्टेशन है चिर्मिरी पहारों वहाँ नगर नगव में था पॉपिलेशन भी 2-3gen रहा ही होगी मैं कोचिंग करने के लिए 5-6 किलोमेटर रोज पैदल चल के जाती थी मैं वहां से मैंने IAT का एक्जाम दिया मैंने IEEE, CGPET, MPPET मैंने क्लियर किया मैं भुपाल आई इंजिनिरिंग करने के लिए मैंने इंजिनिरिंग करने के लिए मुझे लोन लेना पड़ा मैंने जैसे इंजिनिरिंग की सबसे पहले मैंने लोन क्लियर किया फिर मैं बंबे आई तो I know कि कितना स्ट्रगल होता है छोटे शहर से यहां तक आना और जब आप पे अचानक से एक दिन यह तोहमत लगा दी जाए क्या अपने यह गलत क्या वो गलत क्यों आपकी कोई सुनने वाला नहीं होता है तो वहां पर आपके बस मीडिया होती है तो I'm very grateful to media but मैं मीडिया से एक और बात कहना चाहूंगी देखे पूरे दुनिया को पता है कि मेरे cases क्या थे सब को पता है क्या base reality है मेरे flat है दोस्तों मालवानी 8 नंबर में जो मैंने किसी को rent पे दिया था उसमें पता नहीं किसको heavy deposit पे दिया या नहीं दिया it's been 15 months now मेरे घर पे कोई कबजा करके बैठा हुआ है और मेरी कोई help नहीं कर रहा है मेरे जो जिसने तबजा किया है उसका नाम है वसी मैनुदीन शेख मालवानी 5 नंबर में matter आता है मैं बार बार इंसे help मांग रहे हैं तो लोगों को arrest कि कुछ बोला है कि नहीं पुलिस कह रही है civil का matter है civil का matter है you have to handle तो मैं कहती हूँ कैसे civil का matter है मेरा घर है आप नकली पेपर बना कर किसी और के पैसे ले लेते हो नीचे name plate मेरा नाम है maintenance मेरा नाम है घर की owner मैं हूँ आप नकली पेपर बना कर किसी और को रख लेते हो तो कैसे criminal नहीं है तो आपने लॉयर के साथ F.I.R. ने अभी तक लॉयर की थूँ इसने नहीं गई क्योंकि जब अब matter court पे जाता है तो time लगता है अल्डेडी मेरे घर में 15 months लग चुके हैं अगर इस चीज़ पर ले seriously action ले तो लोगों को घर से निकाल सकते क्योंकि पस कोई proof नहीं है अगर आपने पैसा किसी और को दिया है तो उससे मेरा कोई लेना देना नहीं मैंने अपसे कुछ नहीं लिया आपने मुझे कुछ नहीं दिया मैं आप मेरे कुम जानते नहीं हैं, बस आप मेरा घर खाली करें, मुझे मेरा घर चाहिए, मुझे किसी का कुछ नहीं करना अरे मैं तो कहती हूँ, पूरी मीडिया मेरे घर में घुज जाओ, और जो लोग रह रहे हैं निकाल दो